Namaskar dosto, Ram kailash yadav दोस्तों और pratapgarh blogs channel में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों हम बात करूंगा गाय और भैंस के दूध बढ़ाने का देसी फार्मूला और दूध का फैट बढ़ाने का देसी फार्मूला और अपने gaay bhains ke doodh ka snf badhane ka desi formula. आज दोस्तों इस वीडियो में आपको जबरदस्त फार्मूला बताने वाला हूं जिससे ही बहुत ही तेजी से अपने gaay bhains ke doodh fat snf को बढ़ा पाएंगे। तो क्या देना है, किस तरह देना है, सारी चीजें दोस्तों इस वीडियो बताऊंगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारा हर वीडियो आपको मिलता रहे। आपको मन कोई सवाल सुझाव नीचे कमेंट जरूर करें। अगर दोस्तों हमें अपने गाय भैंस के दूध और फैट और snf बढ़ाना है तो हमें क्या-क्या देना है, तो उसके लिए दोस्तों जो फार्मूला तैयार होगा उसमें सबसे पहले आपको चाहिए 2 लीटर पानी और आग पर उबाल लेना यानी गर्म करना है। गर्म करते समय दोस्तों 50 ग्राम नमक डालना है। नमक के अंदर दोस्तों भरपूर मात्रा में विटामिन मिलती है। नमक से दोस्तों आपकी जो गाय भैंस है उसके दूध का snf की मात्रा बढ़ता है। जितने भी पशुपालक हैं अगर उनके पशु का snf कम आता है तो वो उनको जो है अपने पशु को 50 ग्राम नमक जो है पर डे खिलाना चाहिए। नमक कोई भी आप खिला सकते हैं, काला नमक, सेला नमक, सफ़ेद नमक, हर नमक आप खिला सकते हैं। जो भी नमक दोस्तों आपको मिलेगा हर नमक में snf बढ़ाने की क्षमता होती है। जो दूध का snf होता है बहुत तेजी से इंक्रीज होगा, बहुत तेजी से snf बढ़ेगा। 50 ग्राम नमक और उसी के अंदर दोस्तों आपको आधा किलो गुड़। गुड़ के अंदर दोस्तों गाय भैंस का दूध बढ़ाने में अपार क्षमता होती है। और गाजर आधा केजी, चाहे जो पीली कलर की गाजर आती है उसको भी ले सकते हैं या गुलाबी कलर की गाजर, या दोनों मिक्स करके आप ले सकते हैं। दोनों दोस्तों दूध बढ़ाने में काफ़ी मदद करती हैं। सभी को दोस्तों चारों को इकट्ठा कर देना है। उसके बाद उसके अंदर हमें 50 ग्राम तेल डालना है सरसों का। सरसों के तेल में दोस्तों आपके जो गाय भैंस है उसके दूध में फैट की मात्रा को बढ़ाता है। आपकी जो गाय भैंस का दूध है उसमें फैट की मात्रा बढ़ेगा। जब दोस्तों हम तीनों चीज देंगे, दूध बढ़ाने के लिए भी और फैट बढ़ाने के लिए, snf बढ़ाने के लिए, जब ये फार्मूला दोस्तों हम खिलाने लगेंगे तो जो भी आपकी गाय भैंस है उनका जो है दूध भी बढ़ेगा, फैट भी बढ़ेगा, snf भी बढ़ेगा, जिससे आपको अच्छा सा रेट भी मिलेगा डेयरी में और आपके गाय भैंस का दूध भी बढ़ जाएगा। जो दोस्तों ये तेल होता है, तेल में फैट बढ़ता है, snf की मात्रा बढ़ाने के लिए नमक खिलाया जाता है और दूध बढ़ाने के लिए गुड़ और जो गाजर है, गाजर दोनों भी आप खिला सकते हैं, पीली वाली या गुलाबी वाली, दोनों दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है। इसको आपको दोस्तों ज़्यादा नहीं, एक सप्ताह खिला देना है। फिर देखिए दोस्तों आपके गाय भैंस का दूध किस तरह से बढ़ता है। ताज़ी ब्याई है दोस्तों तो बहुत अच्छे से दूध बढ़ेगा, अगर ज़्यादा दिन बच्चा किए हुए हुआ है तो दूध उनका थोड़ा कम बढ़ेगा। तो दोस्तों हमने पिछली वीडियो बताया बनाया था तो कई कमेंट आए कि सर जी हमें गाजर कौन सी लेना है, पीली वाली लेना है या गुलाबी वाली, तो कोई भी गाजर आप यूज कर सकते हैं। तो इसी तरह से दोस्तों आपको लगभग छः से सात दिन खिलाना है। बाकी आप देखते होंगे जो भी गाजर होता है, गाजर की पत्तियां भी दोस्तों काफ़ी जो है फ़ायदेमंद होती हैं, जो आप फेंक देते हैं, ख़राब करते हैं, तो ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। गाजर की पत्ती को भी आपको अपने यूज़ में लेना है। उसको दोस्तों आपको काट करके अपने हरे चारे में मिक्स करके गाजर की पत्ती खिला सकते हैं। गाजर की पत्ती में दोस्तों भरपूर मात्रा में आपके पशुओं के दूध बढ़ाने की क्षमता होती है। लेकिन दोस्तों ध्यान रखना है, अगर आपकी पशु 25 दिन की ब्याई है तो कीड़े की दवा पिलाना है, तीन महीने, हर तीन महीने पे कीड़े की दवा अवश्य पिलाएं। अगर कीड़े की दवा नहीं पिलाएं हैं तो कोई फार्मूला दोस्तों सही तरीके से काम नहीं करेगा। तो दोस्तों हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank you दोस्तों वीडियो वॉच करने के लिए।